सीजन्स इसमें हम ऋतु मतलब जो सीजन्स होते हैं उनके बारे में हम पढ़ाई करेंगे, ठीक है? तो अब अब हम आते हैं सबसे पहले ऋतु के विभाजन पे, ठीक है? तो ऋतु के विभाजन में सबसे पहले देखिए बारह मास होते हैं, ठीक है? माघ आदि बारह मास होते हैं, ये दिया गया है पहले श्लोक में, ठीक है? और शिशिर आदि छह ऋतुएँ होती हैं, ठीक है? ये जो छह ऋतुओं के नाम है ये हम आगे श्लोक में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले जो हमारा शिशिर होता है वो क्या होता है? एक्सट्रीम विंटर, मतलब बहुत ज़्यादा कड़ाके की जब ठंड रहती है वो होता है शिशिर। फिर आता है वसंत, स्प्रिंग सीज़न, जब फूल वूल खिलते हैं, हमें ये सब पता है। फिर आता है ग्रीष्म, मतलब समर। ये तीन ऋतुएँ होती हैं, ठीक है। फिर इन तीन ऋतुओं का माघ, फागुन, चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ और आषाढ़, इन छः महीनों का उत्तरायण, देखिए दो आयन होते हैं। क्वेश्चन आपसे टीचर पूछ सकता है कि उत्तरा कि दो आयन बताइए, कौन कौन से आयन होते हैं? एक उत्तरायण होते हैं, एक उत्तरायण होता है और एक दक्षिणायन होता है, ठीक है। और दो काल अगर पूछे जाए तो कौन से दो काल होते हैं? एक आदान काल होता है और एक विसर्ग काल होता है, ठीक है। तो उत्तरायण ये तब होता है जब सूरज उत्तर दिशा से निकलता है, तब उसे उत्तरायण बोलते हैं, और जब वो दक्षिण दिशा से निकलता है, मतलब पूर्व से ही लेकिन थोड़ा सा उत्तर की तरफ टिल्टेड तो उत्तरायण, और थोड़ा सा दक्षिण की तरफ टिल्टेड तो वो रहता है दक्षिणायन, ठीक है। और आदान काल और विसर्ग काल दो काल होते हैं, ठीक है। यह काल प्रतिदिन प्राणियों के बल का ह्रास करता है, कौन सा? आदान काल, ठीक है। अब देखिए इसके बाद हम आते हैं ग्रीष्म ऋतु। ये देखिए तो जो मतलब ये दिया गया है ऋतु का राशि से संबंध, ठीक है, ये दिया गया है। तो देखिए ग्रीष्म ऋतु किससे? मेष और वृष, इन दो राशियों से संबंध रखती है। ये जो आप चार्ट है इसको आप बना सकते हैं, ये क्वेश्चन में बिल्कुल नहीं आता, इसको एक्सप्लेन करने की भी ज़रूरत नहीं है, ये नॉर्मली बिल्कुल भी इसके ऊपर कोई भी क्वेश्चन नहीं आता है, ठीक है। इसके बाद मेन जो है, सबसे मेन जो चार्ट है जो आपको याद करनी है, इस चार्ट के से ही आपको सब कुछ हो जाएगा। ये चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए मैं आपको ये चार्ट एक्सप्लेन कर देती हूँ, आपको ये चैप्टर फिफ्टी परसेंट तो यहीं समझ में आ जाएगा। सबसे पहले छः ऋतुएं, आप छः ऋतुएं किस ऑर्डर में लिखेंगे ये देखिए, ये याद कर लीजिए ऑर्डर, चार पांच बार बोलेंगे याद हो जाएगा। शिशिर, वसंत, ग्रीष्म, वर्षा, शरद, हेमंत, मैंने तो ऐसे याद किया था, S V J V S H, ठीक है। तो शिशिर, वसंत, ग्रीष्म, वर्षा, शरद, हेमंत। ऊपर की तीन उत्तरायण में आ जाएंगी, नीचे की तीन दक्षिणायन में आ जाएंगी, ठीक है। और जो उत्तरायण होता है वही हमें पता है वो आदान काल होता है। अब इसमें कन्फ्यूजन हो जाता है कि अब उत्तरायण आदान काल है या उत्तरायण विसर्ग काल है। तो देखिए हम ऊ को कैसे बनाते हैं, ऐसे बनाते हैं, है ना। और आदान काल में अ ऐसे बनता है, तो बस ऐसे याद रख लीजिए कि उत्तरायण में आदान काल आता है तो उसका उल्टा दक्षिणायन में होगा, दक्षिणायन में विसर्ग काल आएगा।
ठीक है। और आदान काल में क्या होगा? बल का ह्रास होगा, ठीक है। अब यहीं से बहुत सारे क्वेश्चन बन जाते हैं। कोई आपसे ये भी पूछ सकता है कि शिशिर ऋतु में बल कम होता है या बल बढ़ता है, ठीक है। तो ये यहीं से आपको पता चल जाए कि ये उत्तरायण है, आदान काल है, तो इसलिए इसमें धीरे धीरे करके जब आप ग्रीष्म की तरफ आएंगे तो शिशिर से ग्रीष्म की तरफ आते वक्त बल बल कम होता जाएगा, शरीर बल, ठीक है। और फिर इसमें बल बढ़ता है, तो कैसे बल बढ़ेगा? वर्षा से शरद फिर हेमंत, ऐसे में यहाँ से इधर अगर हम ऐसे एरो बनाएं तो इस वे में आपका बल बढ़ेगा, ये हम आगे देखेंगे, ठीक है। और ये देखिए, ये आपका दिया हुआ है कि जो शिशिर है वो कौन से मंथ्स में आती हैं और जो वसंत है ग्रीष्म में, ये मतलब अकॉर्डिंगली दिया हुआ है कि ये कौन से उसमें आती है। अगर आप ये टेबल ही बना लेते हैं तो आपको ये पूरा याद हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए, अब कौन सी ऋतु में कौन सा रस सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। तो ये इसमें बहुत अच्छे से दिया गया है। देखिए, स्निग्ध का मतलब होता है मधुर, तो आपने याद किया होगा, मैंने आपको बताया था आपको लाइन से याद करना है, मधुर अम्ल लवण कटु तिक्त कषाय। तो देखिए आप ऐसे लिख सकते हैं, मधुर अम्ल लवण पहला है, तो स्निग्ध को ही मधुर बोलते हैं, मतलब स्निग्ध और मधुर दोनों एक ही हैं, तो मधुर अम्ल लवण ऐसे लिखिए, मधुर अम्ल लवण आपको यहाँ लिखना है टेबल में। फिर क, फिर उसके बाद आपको कैसे लिखना है, कटु तिग्ध और कषाय, ठीक है, कटु तिग्ध कषाय, ठीक है। इसकी टेबल हमें चैप्टर के लास्ट में भी मिलेगी, अगर ये आपको यहाँ पे कंफ्यूज हो रहा है उसमें मैं और अच्छे से आपको समझा दूंगी। वैसे ये जो टेबल है ये अगर आप बना लेते हो तो आपको पूरा याद हो जाएगा, ठीक है। और इसमें हिंदी मास भी दिए हुए हैं कि मार्च से लेके फागुन तक शिशिर रहता है, वसंत चैत्र से वैशाख तक रहता है, ग्रीष्म ज्येष्ठ से आषाढ़ तक रहता है, ठीक है। अब हम सबसे पहले एक्सप्लेनेशन देखेंगे आदान काल का। देखिए यहाँ पे भी मैंने गोला बना के रखा है, आदान और उत्तरायण, ठीक है। तो आदान और उत्तरायण, आदान काल ही उत्तरायण होता है, ठीक है। तो आदान काल में बल का आदान कैसे होता है, ठीक है। ये अब आप पूछोगे कि कैसे होता है बल का आदान, मतलब दान, बल का दान कैसे होता है। बल का दान कर दोगे तो बल अपने पास कम हो जाएगा ना, ऐसे याद कर लो, ठीक है। तो बल का दान कर दिया तो बल कम हो जाएगा। अब देखो सूर्य के उत्तर दिशा की ओर जाने से, देखिए सूर्य जो है वो निकलता तो पूर्व से है लेकिन वो उत्तर की तरफ टिल्टेड रहता है, तो उसकी उत्तर की तरफ जाने से पवन या वायु जो होती है वो अत्यंत तीक्ष्ण मतलब शार्प हो जाती है, गर्म हो जाती है, उष्ण हो जाती है, ठीक है। इसलिए हमें जो उत्तरायण है उसमें हमें लास्ट ऋतु कौन सी मिली थी, ग्रीष्म ऋतु मिली थी। तो ग्रीष्म ऋतु में हवा कैसी होती है, गर्म होती है, है ना। देखिए वही दिया है। और क्या बोलते हैं, रूक्ष हो जाती है, गर्मी में रूखापन रहता है। और जो पृथ्वी के जो सौम्य गुण, सौम्य गुण का मतलब होता है कि जो उसकी कूलिंग क्वालिटीज़ होती हैं, ठीक है, ठंडक जो होती है, सौम्यता किसे बोला जाता है, ठंडक को बोला जाता है, वो क्रमशः नष्ट हो जाती है। देखिए गर्मी में जो ठंडापन है जो वो तो कम हो जाता है ना, ऐसे याद कर सकते हैं आप, ठीक है। अब तिग्ध रस शरीर में कषाय रस वसंत किस नहीं।
तिग्ध रस शिशिर में, कषाय रस वसंत में और कटु रस ग्रीष्म में क्रमशः क्रमशः बलवान होते हैं। तो वो देखिए, ये याद कर लीजिए, तिग्ध रस किसमें बढ़ेगा? शिशिर में। कषाय किसमें बढ़ेगा? वसंत में। कटु किसमें बढ़ेगा? ग्रीष्म में। तो इसलिए अगर आप ऊपर जो टेबल दी है वो अगर आप याद कर लेते हैं तो आपको वैसे ही याद हो जाएगा, है ना। यही कारण है कि आदान काल क्या होता है? आग्नेय होता है या फिर फायर से रिलेटेड होता है, फायरी होता है। समझ में आ गया? फायरी तो आप देखिए, इसको दोनों तरीके से आप याद कर सकते हैं। या तो आप ये याद कर लीजिए कि जो आदान काल होता है उसमें गर्मी आ, गर्मी की ऋतु आती है या फिर समर सीजन आता है, ग्रीष्म ऋतु आती है, ठीक है, इसलिए वो आग्नेय होगा, जो हवा होगी वो तेज़ होगी, उष्ण होगी, है ना, ड्राई होगी, सौम्य गुण मतलब कूलिंग क्वालिटीज चले जाएंगी। तो दोनों तरीके से आप याद कर सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन भी दोनों तरीके से आपका आपसे टीचर पूछ सकता है, इधर से भी पूछ सकता है और इधर से भी पूछ सकता है, दोनों तरफ से टीचर्स आपको इसमें पूछ सकते हैं। और इसमें एमसीक्यू भी बहुत अच्छे बन सकते हैं। आप देखिए इसमें कितनी सारी छोटी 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 इन्फॉर्मेशन है, तो इससे बहुत अच्छे एमसीक्यूज़ बनते हैं। और आ, और देखिए इसके ऊपर दस मार्क्स का क्वेश्चन आ सकता है। आदान का मतलब दक्षिणायन और उत्तरायण के बीच का डिफरेंस, या उत्तरायण आदान काल और विसर्ग काल, ये जो ये जो पूरा है इसके ऊपर पूरा दस मार्क्स का क्वेश्चन आ सकता है। तो ये इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हम आते हैं दक्षिणायन या विसर्ग काल। देखिए वर्षा आदि तीन ऋतुओं में सूर्य दक्षिणायन में होता है, यह काल दक्षिणायन या विसर्ग काल कहलाता है, ठीक है। अब सूर्य कहाँ चला गया? दक्षिण की तरफ टिल्ट हो गया, ठीक है। तो ये कौन सा कहलाएगा हमारा? दक्षिणायन कहलाएगा। समझ में आ गया? अब इस ऋतु में आ, क्या होता है, इसी में देखिए यही हो जाएगा अपना विसर्ग काल। अब हम विसर्ग काल का एक्सप्लेनेशन देखेंगे कि विसर्ग काल में होता क्या है, ठीक है। तो देखिए विसर्ग काल में, विसर्ग काल में विसर्जन दान होता है, ठीक है। किसका होता है? इसमें सौम्य होने से चंद्रमा बलवान रहता है। देखिए अपोजिट, पहले अपना क्या था? आदान काल था। आदान काल में क्या हो रहा था? जो सौम्य गुण था वो कम हो रहा था, मतलब गर्मी ज़्यादा हो रही थी, इसमें सौम्य गुण बलवान है, ठीक है। फिर इसके बाद इसमें जो सूर्य रहता है उसका बल क्षीण रहता है, ठीक है। पिछले में देखिए गर्मी रही थी, उसमें ग्रीष्म ऋतु थी पिछले वाले में, तो उसमें सन बलवान था, लेकिन इसमें जो सन है उसका बल क्षीण हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ठंड की तरफ बढ़ रहा है ना। अब अपन ठंड की तरफ बढ़ेंगे तो सन का जो बल है वो कम होता जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसमें क्योंकि वर्षा ऋतु आती है, है ना, याद रखिएगा, इसमें वर्षा ऋतु आती है तो क्लाउडी मौसम हो जाएगा, है ना। और जो पवन कैसी होगी, अब आप बारिश के मौसम और ठंड के मौसम को खुद ही फील करके इसमें लिख सकते हैं, बहुत आसान है कि शीतल हो जाएगा, कूल हो जाएगी, पवन कैसा होगा, शीतल होगा। और जो हीट ऑफ अर्थ है, मतलब जो भूतल का ताप है, जो गर्मी है, वो शांत हो जाएगी, है ना। और विसर्ग काल में स्निग्ध रस क्रमशः वर्षा ऋतु में अम्ल रस, शरद ऋतु ऋतु में लवण रस और हेमंत ऋतु में मधुर रस बलवान होता है। ये हम पहले रसों का देख चुके हैं, ठीक है? उसी आप टेबल से याद कर लीजिएगा, बहुत आसान होता है। आपने अगर वो टेबल याद कर ली ना तो आपको देखिए इतना कंटेंट तो मिल गया ना लिखने के लिए, इतना तो आप लिख ही सकते हो। और बाकी ये तो आपको उत्तरायण और दक्षिणायन का अगर डिफरेंस याद हो गया और अगर उनकी जो आपको उसमें वो ये दिया गया है, क्या बोलते हैं, ये इसका उत्तरायण, दक्षिणायन और किसमें बल कम हो रहा है, किसमें बल ज़्यादा हो रहा है, ग्रीष्म ऋतु है तो हवा कैसी चलेगी, ठीक है? तो ये सारी चीज़ें अगर आप याद कर लेते हैं तो आप पूरा उत्तरायण, दक्षिणायन लिख सकते हैं, मतलब आपको दस मार्क्स का क्वेश्चन पक्का, ठीक है? इसके बाद हम आते हैं ऋतु के अनुसार बल। अब देखिए ऋतु के अनुसार जो बल है इसको आ, हम एक टेबल से देख लेते हैं। देखिए एक आ, ये रहा टेबल में, ये टेबल थोड़ी आधी आधी दी हुई है इसमें। देखिए शिशिर ऋतु में श्रेष्ठ रहता है बल, ठीक है? शिशिर ऋतु मतलब जो एक्सट्रीम विंटर रहती है उसमें बल श्रेष्ठ रहता है, बहुत ज़्यादा रहता है, ठीक है? और फिर इसके बाद जैसे ही हम वसंत की तरफ आते हैं, ठीक है, देखो हमने देखा था शिशिर, वसंत, ग्रीष्म, इसमें बल धीरे धीरे नीचे की तरफ आते हुए कम हो रहा था। तो शिशिर हमने देख लिया, वसंत ग्रीष्म में कैसा होगा, पहले बल ज़्यादा था, ठीक है, अब बल मध्यम हो गया वसंत में, ठीक है, बल कैसा हो गया, थोड़ा कम हो गया। और ग्रीष्म ऋतु में सबसे हीन बल हो जाएगा। आप ऐसे भी याद रख सकते हैं कि आपको ग्रीष्म ऋतु में सबसे ज़्यादा डल महसूस होता है ना, तो ऐसे। अब अब देखिए वर्षा ऋतु में भी हीन ही रहेगा, है ना, क्योंकि अब अब धीरे धीरे बढ़ना शुरू होगा। जैसे ही वर्षा ऋतु आ गई अब बल बढ़, बढ़ना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो हीन हुआ, फिर मध्यम हुआ, मतलब हीन मतलब मिनिमम हुआ, फिर मॉडरेट हुआ, और फिर हेमंत ऋतु जैसी ही विंटर आई वापस से श्रेष्ठ हो गया। तो आप देखिएगा दोनों जो विंटर हैं, हेमंत चाहे वो अर्ली विंटर हो या फिर वो एक्सट्रीम विंटर हो, दोनों में हमने एक ही चीज़ देखी है जो कॉमन है, क्या कि दोनों में जो हमारा बल है वो मैक्सिमम है, ठीक है। तो हमें इससे ये याद रहेगा कि देखिए आप खुद नोटिस करते होंगे कि जो विंटर सीज़न है उसमें हम ज़्यादा खाना खाते हैं, है ना, हमारा बल अच्छा रहता है, ये सब खुद ही की नोटिस करी चीज़ें। तो देखिए इस पर भी आप एक एक लाइन लिख सकते हैं, आपका क्वेश्चन का एक एक लाइन यहाँ पे भी हो गई। अब हम एक एक करके ऋतु देखेंगे। सबसे पहले आती है हमारी हेमंत ऋतु, अर्ली विंटर। अब अगर आप हेमंत ऋतु के बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं, लेकिन अगर आपने ये टेबल ही याद है तो आप सबसे पहले क्या लिख सकते हैं कि इसमें बल श्रेष्ठ रहेगा, ठीक है। और हेमंत ऋतु के बाकी पॉइंट्स भी आप पिछली वाली टेबल से भी लिख सकते हैं। तो अगर हेमंत ऋतु पे शॉर्ट नोट आता है, ठीक है, तो आप जो आपने अभी तक टेबल्स पढ़ी हैं उससे भी लिख सकते हैं अगर आपको ज़्यादा याद नहीं है तो, अगर आपने बुक भी अच्छे से नहीं पढ़ी है तो, ठीक है। तो अब हम आते हैं हेमंत ऋतु। अब देखिए हेमंत ऋतु में वसर्ग काल में मनुष्य बलवान होता है, ठीक है। विसर्ग काल में क्या होता है, मनुष्य बलवान होता है, ये हमने देखा था, ठीक है, क्योंकि बलि पुरुष की जठराग्नि जो डाइजेस्टिव फायर रहता है, वो हेमंत ऋतु में के कारण अंदर ही रहकर बलवान हो जाता है। देखिए, हमारी जो पेटी गर्मी है वो पेटी में रहेगी, एक ही जगह रहेगी तो क्या हो जाएगी? बलवान हो जाएगी, इसलिए हमें ठंडों में ज़्यादा भूख लगती है। वही, फिर यदि इस समय अग्नि को आहार पर्याप्त मात्रा में न मिले तो यह अल्प ईंधन के कारण धातुओं का, धातुओं को पचाने लगती है। देखिए, क्या दिया है कि अगर इसको अच्छे से खाना ना मिले, मतलब इस मौसम में आपको अच्छे से भर पेट खाना खाना है, जितनी भूख लगी है उतना अच्छे से खाना खाना है, नहीं तो क्या होगा, आपकी जो धातु है बॉडी में, सप्त धातु हमने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ी थी, है ना, तो हमारी जो सप्त धातुएँ हैं, है ना, उनको ये पचाना शुरू कर देता है। समझ में आया? तो हाँ, क्या बोलते हैं, क्योंकि यह वायु द्वारा प्रेरित होती है, क्योंकि ये वायु के द्वारा प्रेरित होती है, तो वही वही होता है ना, अग्नि को अगर हवा दोगे तो और अग्नि बढ़ेगी, वही, ठीक है। अतः इसी शीत ऋतु हेमंत में स्वादु, अम्ल और लवण रसों का सेवन करना चाहिए। अब अगर आपने सेकंड चैप्टर पढ़ा है तो आपको पता होगा कि मधुर, अम्ल और लवण ये तीनों बलवान रस होते हैं, ठीक है। तो ये तीन रस का सेवन हमें किसमें करना चाहिए, हेमंत ऋतु में करना चाहिए, ठीक है। अब देखिए एक और तरीके से क्वेश्चन आता है, वो आपसे पूछ सकते हैं कि वो बोलेंगे आपको कि आदान काल या उत्तरायण का एक्सप्लेनेशन करते हुए उनकी ऋतुओं को एक्सप्लेन करें। तो आपको पहले उत्तरायण और आदान काल की जो क्वालिटीज़ हैं वो एक्सप्लेन करनी है, उसके बाद आपको एक एक करके शिशिर, वसंत और ग्रीष्म ये एक्सप्लेन करना है। ऐसा ही दक्षिणायन, विसर्गकाल और वर्षा, शरद, हेमंत के लिए भी क्वेश्चन आ सकता है। ये दोनों क्वेश्चन 10-10 मार्क्स में आ सकते हैं, ठीक है। तो ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है, मैंने पहले ही बोला है, पहले के फाइव चैप्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट है astang hriday में, ठीक है। इसके बाद हम आते हैं हेमंत ritucharya पे, ठीक है।